गाइस MIUI 13 की official device list हमाई सामने निकल के आ चुके है और गाइस देख सकते हैं यह official device list है जो किया Xiaomi UI ने यहाँ पे upload करा है अपने official Twitter अकाउंट पे जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हो और गाइस इसके अंदर काफी सारी चीज़ उन्होंने mention करी है किसको एर Android 12 के साथ मिलेगा MI किसको पहले मिलेगा किसको बाद मिलेगा Redmi, POCO, MI, सारे के सारे device इन्होंने mention कर दिये हैं तो आज की वीडियो में आपको सारे device के बारे मताने वालों कौन-कौन से device को मिलेगा और गैस किसको Android 11 के साथ मिलेगा किसको पहले मिलेगा सारी चीज़ आपको पता लगेगी तो वी सबसे पहले मैं आपको official MIO 13 की device list दिखा देता हूं और गैस इसे मैंने official अपने mysterious tech G&T telegram चैनल पे भी upload कर दिया है आप यहाँ पे भी जाके देख सकतो इसका link का आपको description मिल जाएगा अगर आपको पूरी device रीड करनी है तो तो देख सकते हैं यहाँ पे device list है अगर हम इसे 13 इंको Android 12 का update देखने को नहीं मिलेगा उसके दिनों लिखा device with build number will get MIO 13 first these builds are internal build and we can't access तो जिसमें भी build number लिखे हूं इस साल जो लिखा हूं 13.0.3.0 इन सब को सबसे पहले MIO 13 का update देखने को मिलेगा और गैस देख सकते हो this list is not approved by Xiaomi Xiaomi MIUI gets internal information from Xiaomi and MIUI मतला इनको internal information मिलती है उसी based पे list है और list ही update करेगे 20 November को तो सबसे पहले हम Xiaomi series देख सकते है Xiaomi Xiaomi series आप यहां पर पढ़ सकते हो Mi 10i, Mi 10 Ultra, Mi 11 Ultra और यहां पर Mi CC 9 Pro, Mi 9 यह सारी list है Mi 11 X Pro, Mi 11 X और Mi 11 Lite यह सारी आप पढ़ सकते हो Mi 11 Lite 5G भी है और उसमें काफी सारी डिवाइस है जो कि आप पढ़ सकते हो अब बात करते है Redmi के डिवाइस के और बात करते है Redmi के series की तो Redmi के series में Redmi 9A, 980, 9i और यहां पर पर परपल मार्क से मेरने हुए इसका मतलब सिर्म को Android 11 का अपडेट मिलेगा Redmi 9 India यहां पर परपल मार्क है मतलब Android 11 का ही update मिलेगा Redmi 9T, 10X, 4G इन सबको Android 11 का update मिलेगा अप यह पढ़ सकते हो Redmi 10, Redmi 10 Prime बात करते है Redmi Note series की तो Redmi Note 8, Note 8T, Note 8 Pro, Note 9, Note 9 को भी Android 11 के साथ ही MI 13 मिलेगा तो यह Android 12 का पहले भी चैंस नहीं था अभी इन्हों नहीं यहां पर दिखा दिया है कि Android 12 Redmi Note 9 को नहीं मिलेगा जो कि यह काफी बेकार बात है इसके लिए हमने ट्वीट भी डाल था पर ऐसा कुछ हुआ नहीं अभी तक Android 12 update Redmi Note 9 के लिए confirm नहीं हुआ है Redmi Note 9S, Note 9 Pro, India Note 9 Pro, China देख सकते हैं यह साई डिवाइस आप पढ़ सकते हो Mi 10 Lite, Redmi Note 10 Pro, Note 10 Pro Max, Note 10 Pro Global इन सब को गाइस Android 12 भी मिलेगा Mi 13 भी मिलेगा Poco की डिवाइस Poco F2 Pro, F3, GT, X2 तो यहां पर Poco F1 का नाम नहीं है तो Poco F1 को यहां पर नहीं मिलेगा जो कि Mi 13 है और Poco C3 को Android 11 के साथ ही मिलेगा और Poco M2 को भी Android 11 के साथ मिलेगा Poco M2 Reloaded को भी Android 11 के साथ ही मिलेगा, Mi Pad तो आहे नहीं इंडिया में तो आप यहां पर सारी लिस्ट पढ़ सकते हैं, अकर आपकर आप लिस्ट से देखनी है तो आप मारी वीडियो देखने के लिए